हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः से कोचिंग क्लासेस पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। बच्चों Class-11th Physics में Chapter-1 चल रहा मापन व मात्रक, जिसमें आज हम गति के प्रथम समीकरण की शुद्धता की जांच करेंगे विमीय विधि से। बहुत ही सिंपल है बच्चों, हमको ये ध्यान में रखना है कि जो भी हमारे पास समीकरण है उसमें जो भी हमने राशि ले रखा है, जैसे यहाँ पर भी आपका वेग है, वेग आपका एक राशि है, ए आपका त्वरण है, यू भी आपका वेग है, ठीक है, ये भी आपका राशि है, टी समय है। जितनी भी राशियां हमने ले रखा है बच्चों, चाहे वो मूल राशि हो चाहे व्युत्पन्न राशि हो, उसका हमको विमीय सूत्र याद रखना पड़ेगा और नहीं बन रहा है तो फिर आपको निकालना पड़ेगा। बहुत ही सिंपल है, मैं इसके लास्ट में इनका पूरा विमीय सूत्र निकालना सिखा दूंगा। फिर दोनों पक्षों में इसके विमीय सूत्र का मान यानी बीमा रखना पड़ेगा। यदि दोनों पक्षों के बीमा समान है बच्चों तो फिर आप समझिए कि ये जो आपका समीकरण वो शुद्ध है। कोई भी समीकरण दिया रहे, जैसे आपकी बात करें यहाँ पर v बराबर u प्लस ए टी है, तो v भी वेग है, u भी वेग। वेग बराबर क्या होता है बच्चों, दूरी बटे समय। तो दूरी मतलब आपका हो जाएगा यार, तो यहां पर यदि मैं बात करूं कि द्रव्यमान की, तो द्रव्यमान होता नहीं है, तो v की बीमा हो जाएगी, दूरी मतलब L हो जाएगा बच्चों, और समय, दूरी बटे समय होता है, इसलिए t का पावर माइनस वन इनवर्स लग जाएगा। आपका जो v का बीमा है बच्चों वो आपका u का भी बीमा होगा, मतलब L t का पावर माइनस वन, दोनों का सेम होगा। ऐसा क्यों होगा दोनों का सेम? क्योंकि बच्चों v भी वेग है, u भी वेग है। आपका u जो होता है प्रारंभिक वेग होता है, v जो होता है अंतिम वेग होता है, इसलिए दोनों का बीमा समान होगा। T आपका केवल समय है बच्चों, T आपका क्या है, केवल और केवल समय है। तो समय के लिए क्या करना पड़ेगा, केवल और केवल हम T लेंगे, तो आपका हो जाएगा T का हो जाएगा ये T, कि यहाँ पर M नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे M द्रव्यमान जीरो, लास्ट में हम M का मान जीरो रखेंगे। त्वरण क्या होता है, वेग बराबर दूरी बटे समय, और त्वरण बराबर होता है वेग बटे समय, तो यहाँ पर दो टाइम हो जाएंगे, तो L T का पावर माइनस टू हो गया। ये हो गया आपका बच्चों विमीय सूत्र इन सभी का। मैं निकाल कर भी बता दूंगा, बिल्कुल आप परेशान मत होना। पहले हम अपन यहाँ पर क्या करते हैं, सिद्ध करना चाहते हैं। जैसे निकालना है तो आप लोगों को फार्मूला पता है, वेग बराबर दूरी बटे समय, तो वेग का हो गया एल, समय नीचे ऊपर जाएगा तो इन्वर्स हो जाएगा, इस तरीके से। जैसे टाइम तो टी है तो इसमें कुछ है ही नहीं, केवल त्वरण का आपको दिक्कत हो सकता है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको एक सूत्र बता देता हूँ। त्वरण बराबर तो बच्चों वेग बटा समय, वेग बटा समय, ये होता है सूत्र, ठीक है। अब वेग बराबर कर दूंगा दूरी बटे समय, तो एक समय और आ जाएगा तो समय का स्क्वायर हो जाएगा, समय का स्क्वायर हो जाएगा। अब आप ही बताओ, ये जब समय ऊपर जाएगा तो माइनस लगेगा कि नहीं, इसलिए एल टी पावर माइनस टू हो गया। अब अपन को क्या करना बच्चों, सबसे पहले बाएं पक्ष, ये दायां ये बायां है, तो अपन क्या करते हैं, बाएं पक्ष की बीमा देखते हैं। बाएं पक्ष, बाएं पक्ष की बीमा, ठीक है बच्चों, बाएं पक्ष की विमाएं। अब बाएं पक्ष भी मतलब भी की विमा, ठीक है, बाएं पक्ष की विमा कितनी हो जाएगी आप बताओ। तो इसका हो जाएगा आपका वेग का क्या होता है, दूरी बटे समय, यानी L T power minus one. यदि इसको मैं द्रव्यमान में कन्वर्ट करूं तो द्रव्यमान है नहीं तो द्रव्यमान हो जाएगा zero L T power minus one. ये बाएं पक्ष की विमा आ गई बच्चों। ये किस पक्ष की विमा आ गई, बाएं पक्ष की विमा आ गई। इसके बाद अपन को क्या करना है, दाएं पक्ष की विमा लेके चलना है, मतलब दोनों पक्षों का विमा निकालना है। तो अब क्या करेंगे, दाएं पक्ष की विमा, दाएं पक्ष हमारा u plus A T है, तो यहां पर आप लिखोगे दाएं पक्ष की विमाएं, दाएं पक्ष की विमाएं। अब देखो जरा थोड़ा सा यहां पर देखना, u, u भी आपका वेग है, वेग मतलब L T power minus one हो गया, ठीक है, प्लस बच्चों ए, ए आपका क्या है, त्वरण, त्वरण का है L T power minus two, ठीक है, और बच्चों टी, ए टी है ना, तो टी का मतलब समय का केवल और केवल टी है। अब इसको थोड़ा सा देखो, कैलकुलेट भी करो, वही चीज निकल कर आएगा, देखना ना, आगे करता हूं। यहाँ पे बच्चों एल है, टी पावर माइनस वन है, ठीक। अब यहाँ पर, यहाँ पर घात एक है और ये माइनस दो है, माइनस दो में एक घट जाएगा तो केवल बचेगा माइनस वन, ठीक। ये दोनों सेम निकल कर आ गए, मतलब यहां पर मैं देखूं तो भाई साहब कितना हो जाएगा, यम द्रव्यमान नहीं है तो zero, L T power minus one, ठीक है। और यहाँ पर बच्चों एम क्या है, नहीं है तो M zero L T power minus one. अब दोनों पे देखो, बाएं पक्ष में भी सेम है और दाएं पक्ष में भी सेम है, मतलब दोनों पक्षों की जो विमा है, है ना, समान है। तो हम कह सकते हैं जैसे दोनों पक्षों की यहाँ पर आप लिख सकते हो कि दोनों, यहाँ पर हम लिखेंगे बच्चों, चूंकि दोनों पक्षों के, दोनों पक्षों के, दोनों पक्षों के प्रत्येक, दोनों पक्षों के प्रत्येक पद, प्रत्येक पद की विमाएं समान है। प्रत्येक पद की, ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे प्रत्येक पद की विमाएं समान है, समान विमाएं समान है, समान है, ठीक है। अतः दिया गया समीकरण, अतः दिया गया समीकरण, अतः दिया गया समीकरण कैसा बच्चों, शुद्ध है। अतः दिया गया समीकरण शुद्ध है। बस इतना ही प्रूव करना था। तो ये गति का प्रथम समीकरण है और इसे आप लोग प्रूव कर लेंगे। और चैनल पे यदि पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना बच्चों। यदि इसका हैंड रिटन नोट्स लेना है आपको, हमारे चैनल से जुड़ना है, तो कंटेक्ट नंबर मैं अपना पर्सनल नंबर दे दूंगा, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine. Number लिख लें, मैं यहाँ पे आपको नंबर दे देता हूँ, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। नोट्स लेना है तो कंटेक्ट कर लें, हंड्रेड रुपीज़ चार्ज लगता है, लेकिन प्रॉपर रूप से नोट्स दिए जाते हैं। फिलहाल अभी एक छोटा सा टॉपिक था, आगे ऐसे हम आपको वीडियोस देते रहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।